Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ पोर्ट्रॉनिक कंपनी की ओर से आने वाला Portronics power plate seven extension board के बारे में, जिसे मैं लास्ट थ्री month से यूज़ कर रहा हूँ। थ्री month बाद में इसका क्या कंडीशन है, क्या है प्रॉपर्ली वर्क कर रहा है भी कि नहीं, इसके अंदर यूएसबी जो दी गई है इसके थ्रू फास्ट चार्जिंग सपोर्ट है भी कि नहीं, इसके अंदर कितने अडेप्टर लगा सकते हो, जैसे कि टेन एम्पियर उन्होंने बताया हुआ है, टेन एम्पियर यूजफुल है भी कि नहीं, कंप्लीट कंप्यूटर का सेटअप हो गया, फ्रिज हो गया, एसी हो गया, माइक्रोवेव ओवन हो गया, वो यूज़ कर सकते हो भी कि नहीं, वायर की क्वालिटी की बात करेंगे या फिर इसके अंदर कोई फ्यूज का सिस्टम है भी कि नहीं, तो वो सारी चीज़ें। तो ये मैंने अमेज़न से परचेज किया 599 का। अमेज़न पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सीए में कोई 800 900 का सेल कर रहा है, जो बेस्ट सेलर रहेगा उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जब मैंने परचेज किया ऑफर भी चालू था। और ये वीडियो आप 2022 या फिर 2023 में देख रहे हो, सिक्स सिक्स month में इस टाइप का Extension Board अपडेट होते रहता है, जो लेटेस्ट वाले रहेगा। इनके लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। कंप्लीट इसके अंदर आपको एट सॉकेट देखने को मिल जाते हैं। सॉकेट के अंदर काफी अच्छा खासा स्पेस दिया गया है। कोई फास्ट चार्जर लगाओ, नॉर्मल चार्जर लगाओ, थ्री पिन वाला पिन लगाओ या फिर इस टाइप का चार्जर लगाओ, आराम से बैठ जाते, एक दूसरे से अडेप्टर अटैच नहीं होता है। इसके अंदर कंप्लीट छह यूएसबी देखने को मिल जाता है। यूएसबी के अंदर आपको नॉर्मल चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलेगा। जिस तरह इस अडेप्टर के अंदर जितना स्पीड प्रोवाइड रहेगा चार्जिंग का, सेम वही स्पीड इसके अंदर दी गई है। इसके थ्रू मोबाइल चार्ज करना चाहिए कि नहीं, आपके पास अडेप्टर है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप अपने मोबाइल को ओरिजिनल अडेप्टर के थ्रू ही चार्ज कीजिए। कोई भी मोबाइल कंपनी हो गया, कोई भी यही सजेस्ट करता है ओरिजिनल अडेप्टर के थ्रू ही चार्ज करना चाहिए। इन केस आपके पास जो कि अडेप्टर नहीं है, इमरजेंसी केस में आपको अपना मोबाइल चार्ज करना है, वो बेस पे आप इस यूएसबी केबल को यूज कर सकते हो, USB Port को यूज कर सकते हो। अब ये USB Port से क्या चार्ज कर सकते हो, जैसे कि इलेक्ट्रिक वाला टूथब्रश हो गया, एलईडी फैन हो गया, चार्जिंग वाला कुछ भी लाइट हो गई जो यूएसबी के थ्रू चार्ज होती है, वो सारी चीजें इसके थ्रू चार्ज कर सकते हो। फर्स्ट प्रायोरिटी रहेगी हमारा ओरिजिनल अडेप्टर यूज करने के लिए, मोबाइल चार्ज करने के लिए। बाकी कोई भी दूसरे इक्विपमेंट है वो चीज के लिए आप इन यूएसबी को यूज कर सकते हो। इसके अंदर चाइल्ड सेफ्टी भी दिया गया है। इनके चाइल्ड वगैरह बगल में घूम रहे वो फिंगर वगैरह डालेंगे तो इसके अंदर कोई भी अफेक्ट नहीं पड़ेगा, जो कि shutter type child safety shutter देखने को मिल जाता है। मार्केट में आपको सिक्स एम्पियर के भी देखने को मिल जाएगा, पर इसके अंदर टेन एम्पियर दिया गया। टेन एम्पियर का मतलब ये होता है जो इसके अंदर मटेरियल यूज किए गए इसकी कैपेसिटी जो कि टेन एम्पियर तक का करंट लोड लेने की है। अभी एम्पियर वर्क किस तरह करता है, जैसे कि आप इसके ऊपर हैवी एम्पियर के अडेप्टर लगा दोगे, एसी के हो गए, माइक्रोवेव ओवन के हो गए, फ्रिज के हो गए, तो वो ज्यादा मात्रा में करंट खींचते हैं, जो सिक्सटीन एम्पियर ट्वेंटी फोर एम्पियर के होते हैं, तो जिसके कारण मेल्ट होने का चांसेस रहता है। तो कोई भी आप ऐसा इक्विपमेंट यूज कर रहे हो जो कि बहुत ही ज्यादा हैवी मात्रा में करंट खींच रहे हैं, फिर सिक्सटीन एम्पियर ट्वेंटी फोर एम्पियर, जैसे कि एसी, फ्रिज, माइक्रोवेव ओवन हो गया, हीटर हो गया, गीजर हो गया, इसके लिए आपको सेपरेट सॉकेट बोर्ड बनाना ही पड़ेगा। इसके अंदर आप क्या क्या यूज कर सकते हो, इसके अंदर आप कंप्लीट है ना कंप्यूटर का सेटअप हो गया, एलईडी मॉनिटर हो गया, टीवी हो गया, सीपीयू हो गया, प्रिंटर हो गया, एलईडी लाइट हो गई, वो सारी चीजें आराम से लोड उठा लेते हैं। जैसे कि मेरा पूरा कंप्लीट सेटअप है, इसके अंदर मैं इसे कनेक्ट करके रखता हूँ तो मुझे कोई भी इशू प्रॉब्लम देखने को नहीं मिला। मेरा पूरा गेमिंग का सेटअप और नीचे जो कि स्पीकर भी है, सभी का लोड ये इजिली उठा लेता है। ऊपर से मेरा चार्जिंग का भी इसके अंदर लगा रहा है। तो पता कैसे चलेगा कि जैसे कि टेन एम्पियर का, सिक्स एम्पियर का भी अवेलेबल है, सिक्सटीन एम्पियर का भी अवेलेबल है, ट्वेंटी फोर एम्पियर का भी Extension Board अवेलेबल है। तो वो जानने के लिए बहुत ही सिंपल है। इधर सबसे पहले आपको अपने जो भी पिन है उसे रिमूव करना है, जैसे कि मैं इसे रिमूव करता हूँ और इधर आपको देखने को मिलेगा ये फोर एम्पियर लिखा हुआ है और इधर ये चार्जिंग है, इधर जो कि इन्होंने मेंशन किया हुआ वन एम्पियर और इधर पिन पे भी इन्होंने मेंशन किया हुआ ये सिक्स एम्पियर तक का करंट लोड लेगा। तो इस तरह आप अपने जो भी इक्विपमेंट के लिए Extension Board परचेस करने वाले हो तो इसके ऊपर देख लीजिए, सभी के ऊपर एम्पियर मेंशन रहेगा, वो बेस पे आप Extension Board परचेस कर सकते हो। इससे कम प्राइस वाला, कम सॉकेट बोर्ड वाला भी अवेलेबल है, विनकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। वायर लेंथ काफी अच्छी खासी दी गई, थ्री मीटर तक है, आराम से आपका दूर है स्विच बॉक्स तो वहां तक आराम से ये लेंथ पहुंच जाएगा। फ्यूज की बात करें, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का फ्यूज यूज किया गया। पहले के टाइम पे डीपी टाइप फ्यूज आते थे, कभी भी उड़ते थे वैसे फ्यूज को आपको चेंज करना पड़ता था। इसके बाद में कुछ Extension Board आते हैं जिसके अंदर आउटर फ्यूज विजिबल रहते, वो कभी भी उड़ जाते तो वो फ्यूज हार्डवेयर के शॉप पे जाके चेंज कराना पड़ता है Extension Board के अंदर। पर इसके अंदर आपको एमसीबी टाइप फ्यूज देखने को मिल जाते हैं। एमसीबी किस तरह वर्क करती है, जैसे कोई भी शॉर्ट सर्किट होता है आपके घर पे, वो फट करके नीचे गिर जाती है। तो इसके बाद में फिर से जो भी वायरिंग वगैरह को प्रॉपर करने के बाद में फिर से एमसीबी को स्टार्ट करते हैं और हमारा करंट सप्लाई स्टार्ट हो जाता है। वो सेम टेक्नोलॉजी इसके अंदर देखने को मिल जाती है। इन केस कोई भी अप्लायंस पे वाटर गिर जाता है, इसके अंदर वाटर गिर जाता है, फिर हाई वोल्टेज करंट सामने से आ जाता है जो कि गाँव के साइड में काफी ज्यादा होता है, तो वो केस पे ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। फिर से आपको क्या करना पड़ेगा, इसे जो कि पावर ऑफ करके पावर ऑन करना, जैसे ये वर्क करना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसके अंदर कोई भी फ्यूज चेंज करने वाला प्रॉब्लम नहीं रहेगा। नीचे के साइड में हैंग करने का भी इसके अंदर दिया गया है। सो आफ्टर थ्री month बाद में मुझे कोई भी इशू या प्रॉब्लम देखने को नहीं मिला और मैं भी आपको यही सजेस्ट करूंगा, आप एक अच्छे कंपनी का ही Extension Board यूज कीजिए। लोकल मार्केट में आपको दो सौ रुपए के, डेढ़ सौ रुपए के भी Extension Board मिल जाएंगे, पर उसके अंदर प्रॉब्लम ये होता है कि वो थोड़े टाइम बाद में उड़ जाते हैं और आपके कोई अप्लायंस रहता है वो भी जल जाता है, जिसके कारण आपका काफी ज्यादा भारी नुकसान हो जाता है। तो वो केस पे आप कोई Extension Board परचेस करो तो वो अच्छा एम्पियर का रहना चाहिए। तो सबसे पहले आप जो भी पिन लगाने वाले कंप्यूटर पीसी के जिसकी भी इसके एम्पियर आप चेक कर लीजिए, इसके बाद में उसके हिसाब से या फिर इससे ज्यादा एम्पियर का ही Extension Board परचेस कीजिए। तो आफ्टर थ्री month बाद में मुझे कोई भी इशू या प्रॉब्लम इसके अंदर देखने को नहीं मिला, सारी चीजें परफेक्टली वर्क कर रही है। कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। ये मैंने अमेजोन से परचेस किया था फाइव हंड्रेड नाइनटी नाइन का, अमेजोन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है। सीए में कोई एट हंड्रेड नाइन हंड्रेड का सेल कर रहा है, जो Best Seller रहेगा उसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था। और ये वीडियो आप टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री या फिर टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में देख रहे हो। इस टाइप के Extension Board जो कि अपडेट होते रहते हैं, वाईफाई वाले लेटेस्ट Extension Board भी आगे विनकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। तो आप आपको वीडियो अच्छा लगा रहेगा, वीडियो अच्छा लगा जाते तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। ऐसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.